सोसल डिस्टेंसिंग को लेकर महवा मंडी में वेवस्था अब और चुस्त दुरुस्त होगी इस संबंध में सिटी मेजिस्टेट अभिनो रंजन सिर्वास्तो ने बताया कि महवा मंडी में लगे CCTV कैमरे की संख्या बढ़ाई जा रही है जिस पर वेपारी के दुकाद पर आनावशक भीड हो रही है या जो भी वेपारी सोसल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहा है उनकी दुकानों की कैमरे की निगहबानी होगी और कैमरे से देखकर कारवहिग की जाएगी और जो भी वैपारी बताएगे नियम का पालन नहीं करेगा उसका लाइसेंस ने लंबित कर दिया जाएगा साहब गंजमंडी में वैपारियों को भी पास जारी किया गया है और उनको यह कहा गया है कि वा केवल होम डिलेवरी का ही काम करेंगे उनके दुकानों के सामने एक मीटर की दूरी पर घेरा बनवा दिया गया है जिसे की सोसल डिस्टेंसिंग का पालन हो सके वहाँ पर गाड़ियों की पार्किंग की वे समस्या थी जिसके लिए अस्थान चिन्नित कर दिया गया है इस संबन्द में गुरकपुर्णी उससे बात करते हुए सिटी मजिस्टेट अभी नहों रंजन से वास्तों ने कहा है तो दस बल्जे से हम लोग यहां पर सब ड्यूटी पाया जाते हैं सेक्टर मजिस्टेट भी लगे हुए हैं और मंडी के भी अपने जो पता दिकारी हैं मंडी समीति के वो भी इसमें सहयोग करते हैं उनका भरपूर सहयोग करता है तो यहां पर घीर काफी नियंत्रित है इसके लावा मंडी में और कैमरेज लगाया जा रहे हैं कि जिस भी वैपारी के हाँ अनावश्य भीड हो रही है जो भी सोशल डिस्टेंसिंग के नौम का पालन नहीं कर रहा है उसे किलाव उस पे कैमरे से देखके फिर कारवाई की जाए हम इस पर विचार कर रहे हैं कि ज से सुबह डिसाइड हो जाता है उस हिसाब से सब्जी यहां बेची जा रही है ठेले वालों को उनके मास्क और जो भी चीजें सनिटाइजर्स और सब चीजें दी जाती हैं उस तरह वह बेचते हैं तो अभी सब नियंत्रित है आगे हम लोग इस पर और भी प्यास कर रहा है इसको और बैटर बनाई सकें साहब इससे वड़ी मन्डी में वैपारियों संख्या बहुत जादा है तो उसके लिए हमने प्रिथक से पास जारी किये हैं ये पास क्रीव एक महीना पहली जाती हुए थे जिन भी दुकान पास जारी हुए उनको दुकान खोलने का मतलब उनको दुकान खोलना है जब नहीं करेंगे हो कि वह ऐख विके लेवली करनी होती आधू उसके लिए अलग से एक पार्किंग स्थल चिनित कर दिया गया है तो सावज मंडी पहले से बैठा रिस्तिती में है और उसके आगे भी और प्रैस किया जा रहा है